असलाम अलेकूं मुहम्मद असान हाश्मी और आज हम सी लेंग्विज के सेकेंड लेक्चर के साथ यहां पे हाजिर हुए है लास्टाइम हमने जो डिसकेशन हमारी चल रही थी वो टोग्रामिंग लेंग्विजिस के ओपर थी और मैंने बताया था कि यह वो सेट आफ रूल् जो computer program लिखने के लिए इस्तमाल होते हैं इनसान ने machine के साथ रापता करने के लिए इन rules को develop किया वो दो तरह से हैं एक को हम कहते है low level languages और दूसरे को हम कहते है high level languages यह दो rules हैं जो जिन के जरीए से इनसान machine तक अपनी बात को पहुँचा भी सकता है और machine उन instructions को जो इनसान क करने के बाद हमारे पास कुछ ऐसी languages आ जाती हैं जो सिर्फ machine असानी से समझ सकती है इनसान उन्हें असानी से नहीं समझ सकते हैं हम उन्हें low level languages के नाम से रिप्रेजेंट करते हैं so according to the definition of low level languages a computer language that is close to the machine and far from the human being is called low level language एसी languages जो इनसान से दूर लेकिन machine से नस्दीक और machine उन्हें directly understand कर सकती है हम उन्हें machine language या low level languages के नाम से भी रिप्रेजेंट करते हैं basically जो low level languages हैं उनको अगर हम categorize करें तो वो दो हिस्सों के उपर मिश्तमिल होती है एक को हम कहते हैं machine language और दूसरी को हम कहते हैं assembly language अगर हम machine language की बात करें तो चुंके computer एक digital machine है तो digital machine को run करने के लिए फिर हमें digital algebra की जरुवत पेश आती है यह boolean algebra भी कहलाता है और इसमें सिर्फ और सिर्फ दो numbers zero और one वो इस्तमाल होता है और machine सिर्फ उन instructions को directly interpret करती है जो zeros और ones की फार्म में होती है जैसे आप अगर simply electronic machine की बात करें switchboard जो आपके गरों में लगा होता है उसमें सिर्फ दो options available होते हैं zero और one on या off दो states उसमें available होते हैं यह computer की native और fundamental language है जिसके वज़ासे computer अपने tasks को directly understand भी करता है और manipulate भी करता है लेकिन यहां पर मैं यह बताना जरूरी समझता हूं कि जो हर computer है उसकी machine language या उसका जो machine code है वो unique होता है और वो सिरफ उसे ही समझ सकता है मतलब जो language Dell के computer की होगी जरूरी नहीं है कि वो Mac operating system की भी वही हो अब हम दूसरी language जिसका नाम assembly language है उसके उपर discussion करते हैं यह machine language से एक step उपर है one step higher than the machine language और इसमें इंसान ने अपने लिए बेहतर हल तलाश किया कि वो बेहतर तरीके से programming करें और अपने results को manipulate करें यह English like words के बेस करती है जिन को हम nimunix के नाम से represent करते हैं पढ़ने के द बार से हम इसको nimunix पढ़ेंगे लेकिन लिखने के इतबार से यह कि निमो नेकिस लिक्षी जाती है यह आम तोर पे language इस्तमाल की जाती है system software को firmware software को लिखने के लिए लेकिन याद रहे जो system software ईंको लिखने के लि यह इंसान को समझ आ जते हैं और इंसान ने अपनी सहुलत के लिए इन लेंगविजिस को बनाया भी है So, हम simply कह सकते हैं, these are the languages that are near to human and far from the machine And machine cannot directly understand these types of languages and the code that is written inside these languages So, हर language का अपना रूल होता है, जिसके मताबरिक उसने अपने set of operations को implement करना होता है इस मकसद के लिए के हम जो code हमने लिखा उसको machine को समझा सके हमें एक ऐसे प्रोग्राम की जूरत पेश आती है जिसको हम translator कहते हैं, जो हमारी बात machine को समझाए और machine जो बात समझे उसके उपर operations को execute करे यह हमारा आइंता lecture भी होगा, लेकिन यहां आपको कुछ examples वो high-level languages के नज़र आ रही हैं जैसे basic C, C++, Java, Pascal, Cobol, Fortran और इस तरह की और बहुत से languages हैं जो recently भी हम इस्तमाल करते हैं, जिनके जरीए से हम machine के उपर, जो computer है उसके उपर program रिखते हैं अब हम थोड़ी सी बात करते हैं, high-level language की characteristics के उपर, इसकी खसूसियात क्या होती हैं यह एक असान फहम language होती है, जो किसी भी programmer को असानी से समझा जाती है, और वो इसको सीख सकता है सो हम simply कह सकते हैं, सीखना इसको बहुत असान है, उसके बाद इसमें standardized syntax होता है standardized syntax से मुराद यह होता है, कि इसमें जो rules हैं, चुंकि वो पहले से define होते हैं, तो हम उन rules को obey करते हैं, follow करते हैं और उसके नतीजे में हमने प्रोग्राम को लिखना होता है, और यह हर जग आप एक जैसे होते हैं, यह change नहीं होते हैं जैसे अगर मैं अपने घर में बैटके hash-include के जरीए से c-language का program लिख रहा हूँ, तो आप भी अपने घर में बैटके hash-include सही लिखेंगे, इसका मतलब है कि उसका syntax define है, आपने उस यह syntax को follow करना है उसके बाद इसमें error को detect करना यह असान होता है, rather than the machine language, और summary language इसमें जो compiler और interpreter available होते हैं, उनके जरीए से हम असानी से किसी भी error को किसी भी bug को trace कर सकते हैं उसके बाद इस language को सीखने के लिए हमें hardware का deep knowledge होना जरूरी नहीं है, आपको मतलब मैं अगर एक hardware engineer नहीं हूँ तो मैं simply मुख्तलिफ तरह की जो languages हैं, उनको सीख के computer के उपर program लिख सकता हूँ, इसके लिए जरूरी नहीं है कि आपको hardware की हर चीज का पता होना चाहिए, so deep knowledge is not required for learning a high level language उसके बाद हम बात करते हैं कि इसकी characteristics में यह machine independence होती है, कोई भी high level language है, वो mostly machine independent होती है, machine independent से मुराद यह है, कि अगर मैंने को प्रोग्राम लिखा जैसे कि आगे चलके लिखूंगा भी, और वो मैं आप लोगों को provide करते हूँ, आप उसे अपने compiler पे चेक करते हैं, तो वो असानी से वहां पे run भी करेगा, और execute भी करेगा, और compile भी होगा, so, होना ही यह चाहिए था, machine independent, अगर वो ना होता, तो वो सिरफ मेरी machine पे चलना चाहिए था, मेरे laptop पे, मेरे computer पे चलना चाहिए था, आपके computer पे नहीं था चलना चाहिए, लेकिन वो चलता है, इसके बाद इसमें बहुत से programmer होते हैं, जैसे मैं एक programmer हूँ, अब जब मैंने आपको यह course पढ़ाना है, तो इसके बाद आपने भी एक programmer बन जाने है, फिर कल को आप आगे किसी के साथ बाचीत करेंगे, और कल को आप किसी को पढ़ाएंगे, तो वो भी programmer बन जाएगा, so, इसमें बहु अगर हम अगर हाई-level languages में से बात करें के हमारा जो syllabus है, वो कुन सा है, तो जो examples यहां पर आपको नजर आ रही है, उन में से जो C language है, यह हमारा syllabus है, और chapter 8 से लेके chapter 14 तक, वो almost हमने इसको पढ़ना है, तो सबसे पहले आज हम देखते हैं, कि इसके advantages क्या है, और इन advantages को हम C language ही में क्यों देखते हैं, अगर simply मैं बात करूँ, तो C language, चुंकि यह आगास में जब computer के ओपर अभी नया-nया काम होना शुरू हुआ था, computer में operating systems को लिखा जा रहा था, तो चुंकि उस वकत यह language बनी थी, इसलिए यह बाद में आने वाली जितनी भी languages हैं, उनके लिए ए कि इसका जो structure है, वो well defined है, सारी चीजें पहले से इसके अंदर जो इसके programmers थे, जो इसको बनाने वाले inventor थे, उन्होंने इसके अंदर सारी चीजें पहले से define करके रखती हैं, तो इसका structure वो well defined है, दूसरी इसमें यह खूबी भी है और खामी भी है, कि यह case sensitive है, case sensitive से मुराद ने लिखनी है, उस सारी के सारी lower cases में लिखनी है, small ABC में लिखनी है, आप capital letters इसमें इसमें इसके रिस्टिक्शन में शामिल है, बाद वकाद यह फाइदे बंद भी होती है, बाद वकाद यह फाइदे बंद नहीं थापित होती है, इसके बाद, machine independence is an advantage of C language, जैसे कि हम पहले लिखना और उसको run करना, यह असान होता है, rather than the other languages as well, उसके बाद, चुंकि यह असान फेहम होती है, असानी से समझ आ जाती है, तो यह convenient language है, जिसको बाद असानी समझा भी जा सकता है, और इसमें चुंके programmer बहुत ज्यादा होते हैं, इसलिए इसको सिखाना और पढ़ाना है, दूसरी languages के निसबत, इसके जरीए से हम hardware के equipment को control भी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा भी इंतजार करना पड़ेगा, तब तक जब तक आप masters में नहीं पहुँच जाते हैं, इसके बाद, चुंकि एक छोटी language है, keywords इसमें बहुत कम हैं, जैसे के आगे च लेक्चर के जो आप लोगोंने languages पेंड़नी हैं, उनके लिए C का सीखना ये बहुत जरूरी है, मुझे उमीद है कि आज का lecture वो आप किताब से एक दफ़ा रीड़ाउट जरूर करेंगे, मुलाकात हो कि इंशालला अगले lecture में, तब तक के लिए अपना ख्यार रखिएगा आला हाफिज